हेलो एवरीवन, वेलकम. आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे एग्रीगेट डिमांड के कॉन्सेप्ट को। लास्ट क्लास में हम लोगों ने एग्रीगेट डिमांड के मीनिंग, बेसिक इंट्रोडक्शन के साथ शुरू कर लिया है और मैंने आपको बताया एग्रीगेट डिमांड के मेन कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं। आज बात करेंगे कि एग्रीगेट डिमांड का जो कर्व है वो किस शेप का होता है और उस कर्व को बनाने के लिए हम सबसे पहले एक टैबुलर रिप्रेजेंटेशन देखेंगे, मतलब एक शेड्यूल बना लेंगे जिसमें हम एग्रीगेट डिमांड को और उसके कुछ बेसिक कंपोनेंट्स को लेंगे। और ये सारी बातें जो हैं ये हम टू सेक्टर मॉडल के अंदर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको थोड़ा ब्रीफ भी किया है कि हम, अ, एग्रीगेट डिमांड को देखेंगे in a two sector model. So हम बात कर रहे हैं एग्रीगेट डिमांड की और वो भी टू सेक्टर मॉडल में, मतलब एग्रीगेट डिमांड की जो चार कंपोनेंट्स हैं उन चारों में से हम क्या करेंगे कि ऐसा अज्यूम करेंगे कि एग्रीगेट डिमांड जो है वो फंक्शन है सिर्फ और सिर्फ दो सेक्टर का या दो सेक्टर के द्वारा किए जा रहे कंजम्पशन का, यानी कि A D is equals to C plus I, जहाँ पे ए डी हम ले रहे हैं एग्रीगेट डिमांड, सी से हम बात कर रहे हैं कंजम्पशन एक्सपेंडिचर और आई से हम डिनोट कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। तो सिर्फ दो सेक्टर को हमने यहाँ पे लिया हुआ है टू सेक्टर मॉडल में। एक है house hold private consumption expenditure और दूसरा है फर्म्स जो कि जिसके द्वारा इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर किया जाता है। अब इसको हम लोग सबसे पहले तो एक टेबल के फॉर्म में बनाकर देखते हैं कि टेबुलर फॉर्म में एग्रीगेट डिमांड जो है उसका क्या बिहेवियर है।
सबसे पहले हम एक तरफ ले लेते हैं इनकम, जिसको हम कैपिटल वाई से डिनोट करेंगे। फिर हम लेते हैं कंजम्पशन, जिसको हम कैपिटल सी से डिनोट करेंगे। उसके बाद इन्वेस्टमेंट, जो कि कैपिटल I है, और फिर हम लेंगे एग्रीगेट डिमांड, जिसको हम ले रहे हैं सी प्लस आई करके। इस तरह से हमारे चार, अ, कॉलम्स बनेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम देखते हैं, सबसे पहले इनकम को हम इंक्रीज करेंगे। इनकम को हम जैसे जैसे यूनिट वाइज इंक्रीज करते जाएँगे, ठीक वैसे वैसे हम देखेंगे कि कंजम्पशन का क्या बिहेवियर रहने वाला है, इन्वेस्टमेंट किस तरह का होगा। तो यहाँ पे हम इनकम ले लेते हैं इनिशियली ज़ीरो, उसके बाद इनकम हमारा बढ़ रहा है हंड्रेड, then हमने फिर से इनकम बढ़ाया टू हंड्रेड, और ये धीरे धीरे हमारा बढ़ता जा रहा है three hundred, four hundred, five hundred and six hundred. तो इतना हमारा इनकम जो है वो बढ़ता जा रहा है। इनकम के बढ़ने के साथ साथ कंजम्पशन पे क्या बिहेवियर होगा, तो आप देखोगे कि जब इनकम ज़ीरो होगा तो कंजम्पशन फोर्टी होगा। अब बोलोगे ये कैसे हो रहा है, तो इसको हम लोग आगे और डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट फिलहाल आप समझ लें कि जब इनकम ज़ीरो है तो कंजम्पशन ज़ीरो नहीं होगा, कुछ ना कुछ प्रेजेंट होगा। फोर्टी यहाँ पे मैंने आर्बिटरी वैल्यू लिया हुआ है, अपने मन से लिया हुआ है, बट the concept is कि इनकम के ज़ीरो होने पर कंजम्पशन ज़ीरो नहीं होता है, बल्कि कंजम्पशन कुछ ना कुछ रहता है। अब है कि क्यों ऐसा क्यों? तो कंजम्पशन आपका हमेशा पॉजिटिव होगा, कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता है, नेगेटिव नहीं हो सकता है। कारण ये है कि कोई भी व्यक्ति, हर एक व्यक्ति के कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स होते हैं, कुछ नेसेसिटीज़ होती हैं। उन नेसेसिटीज़ को व्यक्ति हर हालत में पूरा करना चाहते हैं, भले उनका इनकम रहे या ना रहे। अब सवाल आ रहा होगा दिमाग में कि इनकम नहीं रहने पर नेसेसिटीज़ को कैसे पूरा किया जा सकता है। भाई इनकम रहे तब तो ठीक है, लेकिन ना रहे तब कैसे होगा? तो इनकम के नहीं रहने पर कंजम्पशन पॉजिटिव होता है with the help of savings. Savings होती है व्यक्ति की पुराने पैसों को जिन्हों को उन्होंने सेव करके रखा हुआ है फॉर फ्यूचर, uh, पर्पस। तो उस सिचुएशन में व्यक्ति जो है, अगर उनके पास इनकम नहीं है, इनकम का सोर्स नहीं है, तो व्यक्ति क्या कर सकते हैं या करते हैं, अपने पुराने इनकम को ही यूज़ करते हैं To fulfil their basic consumption expenditure. और इस स्थिति में कंजम्पशन पॉजिटिव हो जाता है, भले इनकम ज़ीरो रहने पर भी। उसके अलावा इनकम अब 100 है तो क्या कंजम्पशन 100 होगा? जवाब है नहीं। शुरुआत में इनकम नहीं है, कंजम्पशन हो रहा है with the help of savings. फिर जब इनकम बढ़ा, इनकम आया, तो शुरुआत में कंजम्पशन इनकम से भी ज़्यादा होता है, क्योंकि इनिशियली व्यक्ति के बहुत सारी ज़रूरतें होती है जिनको उन्होंने, जिनको उनको पूरा करना होता है। तो स्टार्टिंग में पैसे जितने भी आते हैं तो व्यक्ति के रिक्वायरमेंट्स ज़्यादा होने के कारण उनका खर्चा जो है वो ज़्यादा होता है। This is the general concept, general behaviour जिसकी स्टडी करी गई है कि आखिरकार कंजम्पशन कैसे बिहेव करता है with the help of income. And the studies revealed कि शुरुआत में इनकम नहीं होगा, कंजम्पशन होगा, फिर इनकम बढ़ेगा, कंजम्पशन बढ़ेगा, लेकिन इनकम से ज़्यादा बढ़ेगा। Now the question is कि ट्वेंटी रुपीज़ एक्स्ट्रा किधर से आया? यहाँ पे हम करोड़ में ले रहे हैं, ओके, सारे वैल्यूज करोड़ में हैं, तो हंड्रेड करोड़ है या वन ट्वेंटी करोड़ है? ट्वेंटी करोड़ करोड़ एक्स्ट्रा कहाँ से आ गए? The answer is from the saving, जहाँ से यहाँ पे खर्चा पूरा हुआ था जब इनकम ज़ीरो था। तो कंजम्पशन जो है वो आपका स्टार्टिंग में इनकम से ज़्यादा होता है। फिर इनकम 100 से 200 हो गया, क्या अब भी कंजम्पशन इनकम से ज़्यादा होगा? नहीं। लेकिन क्या कंजम्पशन इनकम से कम होगा? नहीं। तो किसके बराबर हो जाएगा? तो ये बराबर हो जाएगा इनकम के। एक ऐसा पॉइंट होता है। अच्छा, एक बात और, ये ज़रूरी नहीं है कि तीसरे यूनिट पर ऐसा होना है कि दोनों बराबर होंगे, दूसरे पे है कि ज़्यादा होना है, ये आगे पीछे हो सकता है। मैं आपको जस्ट बिहेवियर समझा रही हूँ, इसलिए यहाँ पे मैं आपको थर्ड रैंकिंग पे बता रही हूँ कि ये दोनों बराबर होते हैं। ऐसा नहीं है कि फोर्थ पे नहीं हो सकता, फिफ्थ पे भी नहीं हो सकता है, तो कहीं पे भी हो सकता है। इनकम कंजम्पशन के बराबर हो जाता है। देखो धीरे धीरे आपका इनकम बढ़ा था तो कंजम्पशन ज़्यादा किया क्योंकि नीड ज़्यादा थे, नीड अब ऑलमोस्ट पूरे हो चुके हैं, काफ़ी हद तक पूरे हो चुके हैं। अब कंजम्पशन को इनकम से ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, इनकम भी बढ़ चुका है, दोनों हमारा जितना इनकम है उतना मेरा कंजम्पशन है, हमारा काम हो जा रहा है। फिर इन, इनकम जो है वो बढ़ गया, इनकम बढ़ गया तो कंजम्पशन तो बढ़ेगा, इनकम के साथ कंजम्पशन तो बढ़ता है, लेकिन अब आप देखोगे तो इनकम की तुलना में कंजम्पशन कम हो रहा है और ये धीरे धीरे क्या होता जाएगा, as compare to income consumption का जो प्रपोर्शन है वो घटता जाएगा। 300 पे 280, 400 पे ये घट बढ़ेगा, 280 से बढ़ के 360 हो जाएगा, लेकिन 400 की तुलना में ये कम है। ठीक उसी तरह से 500 जब इनकम बढ़ा तो कंजम्पशन भी बढ़ करके 360 से 440 होगा, लेकिन इनकम से कंपेयर करोगे तो कम होगा।
ठीक उसी तरह से जब इनकम बढ़ के 500 से 600 हो गया तो कंजम्पशन भी आपका 420 से बढ़ करके फाइव सॉरी 440 से बढ़ करके 520 हो जाएगा। लेकिन जब आप उसको इनकम से कंपेयर करोगे तो वो आपका इनकम की तुलना में कम होगा। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि शुरुआत में ज़रूरतें ज़्यादा थी तो खर्च भी ज़्यादा था आय की अपेक्षा। फिर एक लेवल आया जहाँ पे आय और खर्च बराबर हो गए और फिर जैसे जैसे इनकम और बढ़ता गया तो खर्चा जो है वो इनकम की तुलना में कम होने लग गया, क्योंकि अब तो बेसिक चीज़ें पूरी हो चुकी हैं। अब हमें एज अ कंज्यूमर बस अपनी ज़रूरतों को पूरा करना है, ज़रूरतें पूरी हो चुकी हैं, अब बस मेंटेन करना है। ठीक है, आपको घर लेना था, आपको गाड़ी लेनी थी, आपको बहुत लग्जरी चीज़ें या कंफर्ट गुड्स जो हैं वो अपने घर पे लेना था, like TV, fridge, AC, cooler, सब ले लिया तुमने। अब यहाँ से सब ले चुके हो, अब तुम्हारे खर्चे उतने नहीं होंगे, तुम बार बार नहीं खरीदोगे टीवी, तुम बार बार एसी नहीं खरीदोगे। अब तुम्हारी ज़रूरतें काफ़ी हद तक पूरी हो चुकी हैं। Now you have to just maintain your expenses. तो मेंटेन करने के दौरान इनकम से कम होते हैं खर्च, और ये कारण है कि इनिशियली आपको दिख रहा है इनकम पॉजिटिव है और फिर धीरे धीरे ये आपको इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है क्योंकि इनकम बढ़ रहा है, और साथ ही साथ इनकम की अपेक्षा आपको कंजम्पशन का प्रपोर्शन धीरे धीरे कम होता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट को यहाँ पे 40 के साथ हमने लिया हुआ है और ये इन्वेस्टमेंट हमारा 40 40 40 पे कांस्टेंट है। क्यों है 40? कांस्टेंट फिगर क्यों दिखा रहा है? कारण है ये कि इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कांस्टेंट है because यहाँ पे हमने जिस इन्वेस्टमेंट को लिया है ये ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट है। ऐसा इन्वेस्टमेंट जो कि लेवल ऑफ इनकम से इंडिपेंडेंट होता है, जिसको लेवल ऑफ इनकम से लेना देना नहीं है, और ये हमारा हमेशा कांस्टेंट पाया जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो वैल्यू है वो आपको कांस्टेंट नज़र आ रहा है। अब हम लोग एग्रीगेट डिमांड निकालेंगे। कैसे भाई? तो C plus आई करके जोड़ते हुए एग्रीगेट डिमांड निकाल लेंगे। Initially 80, 120 plus 40 is equals to 160, 200 plus 40 is equals to 240, 280 plus 40 is equals to 320, thirty six, oh, sorry, 360 plus 40 is equals to 400, 440 plus 40 is equals to 480 and 520 plus 40 is equals to 560। अब देखो हमारा एग्रीगेट डिमांड निकल आया, जिसको हमने बड़ी आसानी से कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट को जोड़ करके निकाल लिया है। अब क्या करेंगे हम, तो अब हम देखेंगे कि एग्रीगेट डिमांड का जो वैल्यू है वो हमको नज़र आ रहा है इंक्रीज होता हुआ। इनकम के साथ अगर हम एग्रीगेट डिमांड को देखें तो हम देख पाएंगे कि जैसे जैसे इनकम बढ़ रहा है ठीक वैसे वैसे जो एग्रीगेट डिमांड है वो भी इंक्रीज हो रहा है। इसी बात को जब हम लोग ग्राफिकली देखते हैं तो ग्राफ में अगर हम देखें तो सबसे पहले तो एग्रीगेट डिमांड बनाएंगे तो एक्स और वाई एक्सिस बना लेते हैं। First of all Y axis पे हम इनकम ले लेते हैं, एक्स एक्सिस पर एग्रीगेट डिमांड। एग्रीगेट डिमांड में यहाँ पे कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट दोनों हैं, कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर दोनों हैं। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इन्वेस्टमेंट कर्व बनाते हैं। जितने भी यहाँ पे आपको फिगर दिख रहा है वैल्यूज, वो सब हमारे ग्राफ में प्लॉट होंगे। स्केलिंग करके बनाओगे तब भी आपका वही बनेगा। मैं यहाँ पे आपको बिना स्केल के बना करके दिखा रही हूँ, मतलब बिना स्केल एज इन बिना स्केलिंग किए बना के दिखा रही हूँ शेप, ताकि हम जल्दी से समझ पाएँ। यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट का जब आप कर्व बनाओगे तो ये हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन आएगा। स्टार्ट होगा ओरिजिन से नहीं, वाई एक्सिस से, और ये आपको हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन दिखेगा। क्यों? क्योंकि इन्वेस्टमेंट यहाँ पे हमारा कांस्टेंट है, तो ये हर लेवल ऑफ इनकम पे कांस्टेंट है। इनकम ऑफ लेवल चेंज हो रहा है लेकिन इन्वेस्टमेंट चेंज नहीं हो रहा, तो it is remains constant. उसके बाद हम यहाँ पे कंजम्पशन कर्व बना लेते हैं, और कंजम्पशन कर्व को हमने देखा कि ये इनिशियली कितना है, 40 है। मान लो यहाँ 40 है तो इनिशियली ये यहीं पे स्टार्ट होगा, और फिर जैसे जैसे इनकम बढ़ता जा रहा है कंजम्पशन भी हमारा क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो जब हम कंजम्पशन का कर्व बनाएंगे तो वो हमें कुछ अपवर्ड राइजिंग शेप का नज़र आएगा, और अपवर्ड राइजिंग आने का कारण बिल्कुल वही है कि इनकम के बढ़ने के साथ-साथ जो कंजम्पशन कर्व है या जो कंजम्पशन है वो भी बढ़ता जाता है, जिसकी वजह से ये अपवर्ड राइजिंग दिख रहा है। फिर हम बनाएंगे, कंजम्पशन कर्व बन गया है, इनकम कर्व बन चुका है। नाउ अब हमें एडी कर्व बनाना है। एग्रीगेट डिमांड जो है वो इनिशियली आपका 80 है, तो इनिशियली मान लो यहाँ 40, 80, 120, 160 ऐसा स्केलिंग किया हुआ है। तो एग्रीगेट डिमांड जब हम बनाएँगे तो इनिशियली 80 0 पे, फिर 100 पे है 160, कुछ इस तरह से। और जब आप एग्रीगेट डिमांड को बना लोगे तो उसका शेप आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा, जो कि अपवर्ड राइजिंग आपको दिखेगा। क्यों अपवर्ड राइजिंग दिख रहा है? Because जो एग्रीगेट डिमांड का कर्व है, हम जो एग्रीगेट डिमांड है वो इनकम के बढ़ने के साथ साथ बढ़ता चला जाता है। तो एडी बराबर यहाँ पे सी प्लस आई हमने निकाला हुआ है, इसलिए ये हमारा अपवर्ड राइजिंग है। अब यहाँ पे हमें कुछ कुछ बातें पता लग जाएँगी। सबसे पहली बात जो पता लग रही है वो क्या है, तो हम देख पा रहे हैं कि कंजम्पशन का कर्व वाई एक्सिस से शुरू हो रहा है और ये ज़ीरो से लेकर के फोर्टी तक का जो एरिया है इसको हम सी बार कहेंगे। सी बार से हम क्या डिनोट कर रहे हैं, तो ये कहलाता है ऑटोनॉमस कंजम्पशन। सी बार से हम ऑटोनॉमस कंजम्पशन को इंडिकेट कर रहे हैं। What is autonomous consumption? तो ऑटोनॉमस कंजम्पशन का मतलब हुआ कि जो consumption zero level of income पे हो उससे हम ऑटोनॉमस कंजम्पशन कहते हैं। और जो कि हम टेबल में भी देख पा रहे हैं और फिगर में भी हमने देखा कि कंजम्पशन का कर्व हमारे वाई एक्सिस से इसलिए स्टार्ट हो रहा है because zero level of income पे हमारा कंजम्पशन मौजूद है, हो रहा है, that is forty, which is indicated as C bar. पहली बात। दूसरी बात हम देख रहे हैं कि कंजम्पशन जो है हमारा, कंजम्पशन का कर्व वो अपवर्ड राइजिंग है। कंजम्पशन का कर्व अपवर्ड राइजिंग हमको दिख रहा है। अपवर्ड राइजिंग दिखने का कारण है कि कंजम्पशन बढ़ रहा है with the increase in income. Income जैसे जैसे बढ़ रहा है कंजम्पशन भी बढ़ रहा है, जिसकी वजह से कंजम्पशन कर्व अपवर्ड राइजिंग है। और अगर हम कंजम्पशन कर्व के स्लोप की बात करें तो वो स्लोप हमें मिलेगा positive. Consumption curve positive slope का है क्योंकि अपवर्ड राइजिंग जा रहा है और ये ज़ीरो लेवल ऑफ इनकम पर भी प्रेजेंट है, जिसकी वजह से ये वाई एक्सिस से स्टार्ट हो रहा है। ये तो हो गई बात भाई कंजम्पशन कर्व के बारे में। अगर हम बात करें हमारे सेकंड कंपोनेंट जो कि इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर है, इन्वेस्टमेंट कर्व है, तो ये इन्वेस्टमेंट कर्व हमें पैरेलल दिखाई दे रहा है टू the x axis. ये पैरेलल है to the X axis, horizontal straight line है ये।
Horizontal straight line which is parallel to the x axis होने का कारण है कि इन्वेस्टमेंट यहाँ पे ऑटोनॉमस है, that is that is remains constant at every level of income. Income के चेंज होने पर हमारा इन्वेस्टमेंट चेंज नहीं हो रहा, जिसकी वजह से यहाँ पे हमारा जो इन्वेस्टमेंट का कर्व है वो हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन है। अब हम देखेंगे एग्रीगेट डिमांड कर्व को। तो एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है वो हमारा स्टार्ट हो रहा है from the Y axis. Reason ये है कि एडी जो है वो सम है कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट का। इन्वेस्टमेंट भी कांस्टेंट क्योंकि ऑटोनॉमस लिया है और कंजम्पशन भी प्रेजेंट है ज़ीरो लेवल पे, क्योंकि कंजम्पशन तो ज़ीरो होता ही नहीं है। इसकी वजह से जो एडी का कर्व है वो वाई एक्सिस से शुरू हो रहा है, पहली बात। दूसरी बात कि एग्रीगेट डिमांड का जो कर्व है उसका स्लोप, एडी कर्व का जो स्लोप है, स्लोप ऑफ एडी, वो है पॉजिटिव, यानी कि अपवर्ड राइजिंग हमें ये कर्व नज़र आ रहा है। कारण वही है, इनकम के बढ़ने के साथ-साथ एग्रीगेट डिमांड भी क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। यानी कि इनकम और एग्रीगेट डिमांड के बीच में पॉजिटिव रिलेशनशिप है। जैसे जैसे इनकम बढ़ता जाएगा, जो एक्सपेंसेस किए जाएंगे लोगों के द्वारा, पूरी इकोनॉमी में जितने सेक्टर्स हैं उनके द्वारा जो एक्सपेंडिचर होगा वो एक्सपेंडिचर भी इंक्रीज होता चला जाएगा। इसी के साथ जो एग्रीगेट डिमांड का कॉन्सेप्ट है हमारा वो यहाँ पे फिनिश होता है। आपको याद रखना है एग्रीगेट डिमांड का कर्व का स्लोप, उसका नेचर और उसी से रिलेटेड कंजम्पशन कर्व का स्लोप, उसका नेचर और इन्वेस्टमेंट कर्व। अगर ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट है तो investment curve parallel to the X axis होगा। अब यहाँ पे एडी के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हमने जान लिए और एग्रीगेट डिमांड, उसका मीनिंग, उसके मेन चार कंपोनेंट्स और एग्रीगेट डिमांड को टू सेक्टर मॉडल में भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया।
अगर आपसे पूछा जाए कि एग्रीगेट डिमांड के कंपोनेंट्स बताएँ तो आप चार कंपोनेंट्स बताएँगे। अगर आपसे कहा जाए कि एग्रीगेट डिमांड को आ, के कर्व को बनाएँ तो एग्रीगेट डिमांड का कर्व बनाने के लिए आप सिर्फ दो कंपोनेंट्स की बात करोगे या उनको लेके चलोगे, कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट, और फिर उन दोनों की मदद से आप एडी के कर्व को ड्रॉ कर लोगे। तो यहाँ पे एडी हमारा फिनिश होता है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है एग्रीगेट सप्लाई। एग्रीगेट सप्लाई क्या है, उसके स्लोप, उसका स्लोप कैसा है और कैसा होता है, उसके मेन कंपोनेंट्स क्या-क्या हैं, ये सारी बातें हम लोग अब डिस्कस करेंगे हमारे नेक्स्ट टॉपिक में और उसको हम हमारे नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you.